आपको तलाक चाहिए वो भी बहुत जल्दी, और कोर्ट आपको तलाक दे नहीं रहा, तो आप क्या करोगे? आज इन्हीं विषयों को लेकर के हम आए हैं आपके बीच, आपके साथ, एक नए अंदाज के साथ। जी हाँ दोस्तों, बात करता हूँ कि आए दिन कोर्ट में वाइफ और हस्बैंड के बीच में जो झगड़े चलते हैं, उन झगड़ों का अंत कहाँ होता है। मान लो आपकी वाइफ का आपके साथ झगड़ा चला, वाइफ एक डेढ़ महीने से, दो महीने से, छः महीने से, साल से, दो साल से आपसे अलग रह रही है, आप क्या करोगे? क्या आपको तलाक चाहिए या आपकी वाइफ को तलाक चाहिए? किसी न किसी बात का सोल्यूशन तो निकालना होगा। उसी सोल्यूशन को लेकर के आया हूं मैं आपको एक नए अंदाज के साथ। पहले कि मैं आपको इस टॉपिक पर वार्तालाप शुरू करूं, करते हैं शुरुआत एक नए अंदाज के साथ। उससे पहले आप आपका अपना YouTube channel legal advice at your home को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। लेकिन उससे पहले इस पूरे टॉपिक को ध्यान से सुने, समझें और उसके बाद में अपना स्टेप लें। यदि हस्बैंड और वाइफ दोनों चाहते हैं कि उनका mutual consent पर दोनों की सहमति से तलाक हो जाए और वो कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करते हैं, तो कोर्ट नॉर्मली छः महीने का टाइम देती है, लेकिन आप ऑलरेडी दो साल से तीन साल से अलग रह रहे हो, तो फिर छः महीने का वेट क्यों? आप अपनी वाइफ से या आपकी वाइफ आपसे यदि एक साल के पीरियड से अधिक अलग रह रहे हो और दोनों की आपस में कोई वार्तालाप नहीं हो रही, बातचीत नहीं हो रही, सहमति नहीं बन रही, तो आप mutual consent के आधार पर कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल कर सकते हो। आप आपसी सहमति से divorce. हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के तहत आप जो है सेक्शन तेरह बी के तहत mutual consent के आधार पर कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल करोगे। कंसेंट के आधार पर जैसे ही आपने कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल की तो कोर्ट में आप दोनों पार्टीज को बुलाया जाएगा। अब जैसे ही आपने कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल की, आपको निर्धारित तिथि पर सेम डे या हो सकता है अगले दिन आपको कोर्ट में बुलाया जाएगा। आपके बयान लिए जाएंगे, आपकी वाइफ के बयान लिए जाएंगे, दोनों से पूछा जाएगा कि क्या आप साथ में रहना चाहते हो। वहाँ जो क्वेश्चन पुटअप आपसे किए जाएंगे उन क्वेश्चनों के बारे में बताऊंगा मैं आपको। पूछा जाएगा आपसे, आपकी शादी कब हुई है, आप कितने टाइम से अलग रह रहे हो। यदि आप एक साल से अधिक के पीरियड के दौरान आप सेपरेशन चल रही है, आप दोनों एक दूसरे से अलग रह रहे हो, तो आप mutual consent के आधार पर divorce petition file court में कर सकते हो। अब जैसे ही आपने कोर्ट में पिटीशन फाइल की तो आपको अमूमन छः महीने का टाइम दिया जाता है। आप दोनों ने अपना वकील कर लिया है, कोर्ट में divorce पिटीशन भी फाइल हो चुकी है mutual consent के आधार पर, तो फिर कोर्ट यदि आपको सेपरेशन के लिए, आपका divorce मंजूर करने के लिए, divorce को फाइनल करने के लिए छः महीने का टाइम दे तो आप क्या करोगे?
कि आप अमरदीप सिंह वर्सेस हरविंद कौर की जजमेंट को आधार बना करके कोर्ट को ये बता सकते हो कि आपका mutual consent के आधार पर जो है divorce पिटीशन फाइल की गई है और इसमें आप एक साल से अधिक समय से पति पत्नी जो है अलग रह रहे हो।
इस केस के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ये डायरेक्शन दे रखी है कि यदि पति पत्नी एक साल से अधिक समय से अलग रह रहे हों तो उनको mutual consent के आधार पर जो divorce पिटीशन फाइल की जाती है उसके लिए किसी भी टाइम पीरियड देने की आवश्यकता नहीं है। आप कोर्ट को इस जजमेंट के बारे में बता सकते हो कि यदि पति पत्नी एक साल से अधिक समय से अलग रह रहे हो तो उन्हें दोबारा से टाइम देने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, यदि आपने इस जजमेंट को आधार बनाया और कोर्ट में जज साहब को ये चीज़ बताई तो निश्चित रूप से आपका जो divorce है वो छः से सात दिनों के बीच में हो जाएगा। जी हाँ, सिर्फ आपको आठ से दस दिन मैक्सिमम लग सकते हैं। अब मैं आपको ब्रीफली बताऊंगा कि सेक्शन तेरह बी के तहत यदि आप कोर्ट के अंदर mutual consent के आधार पर divorce पिटीशन फाइल करते हो तो इसमें पहली शर्त यह है कि पति पत्नी दोनों एक साल के पीरियड से अलग रह रहे हो।
दूसरी बात यह है कि आप अमरदीप सिंह वर्सेस हरविंद कौर की जजमेंट को आधार बना करके कोर्ट को ये बता सकते हो कि आपका mutual consent के आधार पर जो है divorce पिटीशन फाइल की गई है और इसमें आप एक साल से अधिक समय से पति पत्नी जो है अलग रह रहे हो तो इसलिए आपका जो divorce है वो जल्दी से जल्दी करवा दिया जाए।
और यदि आप इन फैक्टों को कोर्ट में बताते हो तो निश्चित रूप से आपका जो divorce है वो आठ से दस दिनों के बीच में हो जाएगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो? यदि अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, आपके अपने चैनल को legal advice at your home को, और एक लाइक और एक कमेंट तो बनता ही है। धन्यवाद, जय हिंद।